हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको Google के एक लेटेस्ट और बहुत ही अच्छे फीचर के बारे में बताने वाला हूं जिसका नाम है Google verified calls. Google verified calls को Google ने रिसेंटली लॉन्च किया है और ये जो फीचर है ये आपको Google की फ़ोन ऐप से मिलेगा। इस वीडियो में मैं इसी से बारे में बात करने वाला हूँ कि किस तरीके से आप इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, ये फीचर किस तरीके से काम करेगा और इस फीचर के क्या फ़ायदे हैं। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा और अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, साथ ही साथ आप अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। Google फ़ोन जो ऐप है ये पहले सिर्फ पिक्सल फ़ोन के लिए अवेलेबल थी, नॉन पिक्सल फ़ोन के लिए अवेलेबल नहीं थी, लेकिन अब Google ने इस जो ऐप को सब फ़ोन्स के लिए अवेलेबल कराने का सोचा है और इंडिया में ये ऐप अवेलेबल होगी नॉन पिक्सल फ़ोन के लिए। इस ऐप को अभी भी आप किस तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं वो वीडियो के अगले हिस्से में मैं बताऊंगा अपने फ़ोन पर डाउनलोड करके। हालांकि वो बीटा वर्जन है और जब पब्लिक वर्जन इसका आ जाएगा वहाँ डाउनलोड करने के बाद आप Verified Calls आपके सिस्टम में यानी आपके फ़ोन पर बाय डिफ़ॉल्ट इनेबल रहेंगी। जो ये Verified Calls का मतलब क्या है मैं आपको ये बता देता हूँ। अभी तक आपको कहीं से कॉल आता है, किसी बिजनेस से, किसी बैंक से या किसी डिलीवरी का, एक जैसे आप किसी ऑनलाइन कुछ सामान मंगाते हैं तो आप उस नंबर के, आपके पास कोई तरीका नहीं होता उस नंबर को वेरीफाई करने का कि या क्या ये नंबर सही में उस कंपनी या उस बैंक को बिलोंग करता है। लेकिन Google Verified Calls के बाद ऐसा होगा कि आप उसे सही में जान पाएंगे कि क्या ये नंबर सच में किसी बैंक का है और इस तरीके से आप ऑनलाइन फ्रॉड से बच पाएंगे। जब भी किसी वेरीफाइड नंबर से आपको कॉल आएगा तो आप जिस तरीके से ऊपर यहाँ पर वेरीफाइड का सिंबल है वो आप देख सकते हैं, नीचे उस कंपनी का logo और साथ ही साथ आपको कॉल करने का रीज़न भी मिलेगा। ये फीचर इंडिया में आने वाले हफ्तों में लॉन्च होगा और बहुत सारी कंपनीज, बहुत सारी सर्विसेज इस फीचर का इस्तेमाल करेंगी। तो अगर आपके फ़ोन पर Google ऐप इंस्टॉल्ड है तो आप एक तरीके से ऑनलाइन ज़्यादा सिक्योर हो जाएंगे। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये ऐप किस तरीके से आपने अपने फ़ोन पर इंस्टॉल करनी है। ये ऐप अभी डायरेक्टली अगर आप जाएंगे तो आपको आपके प्ले स्टोर पर नहीं मिलेगी। इस ऐप का जो लिंक है वो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है। अभी आप देख सकते हैं, आप अपने फ़ोन पर देखेंगे तो inappropriate, incompatible with your device ये दिखा रहा है। अभी मैं आपको अपने फ़ोन की स्क्रीन भी दिखा देता हूँ कि किस तरीके से आपको ये एरर मिलता है। इनफैक्ट अगर आप इसे प्ले स्टोर में जाकर सर्च करेंगे तो ये ऐप भी आपको नहीं मिलता। अभी मैं आपको अपने फ़ोन की स्क्रीन दिखा देता हूँ। ये आप देख सकते हैं मेरे फ़ोन की स्क्रीन। यहाँ पर मैंने Google phone app सर्च किया Google पर और यहाँ पर जब मैं जाता हूँ तो ये आप देख सकते हैं your device isn't compatible with this version लिखा हुआ आता है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको यूज़ करने के लिए बीटा प्रोग्राम ज्वाइन करना है। आप नीचे आएंगे, नीचे की तरफ ज्वाइन द बीटा में आप ज्वाइन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप बीटा प्रोग्राम ज्वाइन करेंगे उसके बाद आप इसको एक तरीके से ऐप को डाउनलोड कर पाएंगे। यहाँ पर एक बारी फिर से मैं सर्च करके दोबारा आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं, अब क्योंकि मैंने बीटा प्रोग्राम ज्वाइन किया है तो ऊपर बीटा लिखा हुआ आ रहा है। यहाँ पर आप इसे इंस्टॉल कर लेंगे। इंस्टॉल करने के बाद ये ऐप जो है काफ़ी हद तक ट्रू कॉलर की तरह भी काम इसमें फीचर्स हैं, यानी Spam कॉल्स को भी आपको बता देता है, आइडेंटिफाइड बिजनेस जो कि Google के साथ रजिस्टर्ड है वो भी बता देता है। हालांकि Verified Calls आपको अगर यूज़ करना है तो उसके लिए कुछ कंडीशंस है, मैं पहले से बता दूं। पहली चीज़, by default verified calls on होता है, आप इसे डिसेबल कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं वो भी मैं बताऊंगा। दूसरा, आपके फ़ोन में जो google account है उसके साथ आपका फ़ोन नंबर लिंक्ड होना चाहिए, तभी ये फीचर ठीक तरीके से काम करेगा।
Spam calls का भी यही फंडा है, जैसे जैसे आप कॉल्स को Spam रिकॉर्ड करते हैं और बहुत सारे लोग जब किसी एक नंबर को एज अ Spam रिपोर्ट करते हैं तो वो Google Phone app में उसको Spam की तरह दिखाने लगता है। यहाँ पर एक और चीज़ है कि कुछ ऐसे फीचर हैं जैसे Call Screening का फीचर है, वो सिर्फ यूएस में है Google Phone app पर, और अभी जो बीटा वर्जन में call record by default available नहीं है। क्योंकि मैं ये जो आपको फीचर दिखा रहा हूँ ये एक वन प्लस डिवाइस पर दिखा रहा हूँ। वन प्लस का जो डायलर है उसमें रिकॉर्डिंग फीचर बाय डिफ़ॉल्ट होता है, बट Google Phone app में बाय डिफ़ॉल्ट नहीं है और आपको इसको यूज़ करने के लिए डिफ़ॉल्ट ऐप सेट करना पड़ेगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर आप इसे डिफ़ॉल्ट कर देंगे और उसके बाद आप इस ऐप को यूज़ कर सकते हैं। और जैसे मैंने बताया था कि आपको ये चेक करने, कैसे आप चेक करेंगे कि आपका Verified Calls इनेबल है या डिसेबल, जब इसका पब्लिक वर्जन आ जाएगा तो वहाँ पर आपको इस सेटिंग में जाकर कॉलर आईडी एंड Spam में आप जाकर देख सकते हैं। यहाँ पर आपको Verified Calls का एक ऑप्शन मिलना शुरू हो जाएगा जहाँ आप इसे इनेबल या डिसेबल कर सकते हैं। क्योंकि ये बीटा वर्जन है इसलिए ये फीचर अभी यहाँ पर लिस्टेड नहीं है, बट बाय डिफॉल्ट ये फीचर ऑन होगा और ये बीटा वर्जन है इसीलिए ये Google प्ले पर स्टोर पर भी आप जाकर एकदम सर्च करते हैं तो ईजिली लिस्ट नहीं होता। बट जैसा तरीका मैंने आपको बताया कि आप Google सर्च में जा करके Google Phone app सर्च कीजिएगा और आपको यहाँ पर जब आप उस पर क्लिक करेंगे तो प्ले स्टोर में आपको Google प्ले स्टोर पर ले जो Google Phone app है वहाँ आप इसको देख सकते हैं। Google एल एल सी डेवलपर होगा, आप इस ऐप को इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको काम आया होगा, ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, साथ ही साथ कमेंट सेक्शन में आप अपना फीडबैक दे सकते हैं। और अगर आपके पास एंड्रॉइड सिक्स एंड अबव का फ़ोन है तो आप बताइए कि क्या आप एज अ बीटा यूज़र भी इस ऐप को डाउनलोड कर पा रहे हैं, और अगर कर पा रहे हैं तो क्या आपको लगता है कि जो ये फीचर है Verified Calls का ये आपके लिए यूज़फुल रहेगा। मैं आपके फीडबैक का इंतज़ार करूंगा। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।